नमस्कार दोस्तों, SEE Learning पे हम चर्चा कर रहे हैं और लास्ट क्लास में जो हमने देखा था लास्ट वीडियो में, वो हमने Empathy पर हमने विस्तार से चर्चा की थी और इस वीडियो में जो हम चर्चा करने वाले हैं वो हम करने वाले हैं Sympathy पर। इस पर Sympathy पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हम अध्ययन कर रहे हैं किसके विषय में? SEE Learning। और SEE Learning में Sympathy हमारा टॉपिक चल रहा है। देखिए हुआ क्या है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि हम डायमेंशंस के बारे में अध्ययन कर रहे हैं। SEE Learning के तीन डायमें-, तीन डोमेन है, तीन ही डायमेंशंस हैं। उनमें से एक डायमेंशन हम अच्छे से अध्ययन कर चुके हैं, तीन डोमेन भी अच्छे से अध्ययन कर चुके हैं और एक डायमेंशन जो है हमारा अवेयरनेस, उसको हम अध्ययन कर चुके हैं। ये सेकंड डायमेंशन है हमारा कंपैशन, इस पे हम चर्चा कर रहे हैं। और इस कंपैशन में ही हम जो अध्ययन कर रहे हैं उसमें हम कंपैशन को अच्छे से समझने के लिए हमने पहले Empathy को समझा और अभी हम किसको समझेंगे? Sympathy को समझेंगे, ठीक है। और Sympathy यानी कि सहानुभूति। तो चलिए देखते हैं क्या है सहानुभूति। तो हमने समानुभूति यानी कि Empathy में यह समझा था कि Empathy में हम सबसे पहले कॉग्निटिव लेवल पे समझते हैं, फिर हम इमोशनल लेवल पे उसको महसूस करते हैं और फिर जब हम कंपैशन के लेवल पे उसके लिए मदद करने का भाव हमारे मन में आता है और हम उसकी मदद करते हैं। और ये तीनों चीज मिला मिलकर के क्या बनती है, हमारा पूरा का पूरी एक Empathy बनती है। यानी कि किसी भी व्यक्ति की, किसी भी व्यक्ति, प्राणी या काल्पनिक चरित्र की मन स्थिति को समझने की, समझना ही हमने क्या रखा था, Empathy रखा था। यहां पर किसी भी सेम ही है, व्यक्ति, प्राणी और काल्पनिक चरित्र, यहां पे हमने क्या रखा है कि यहां पे मन स्थिति को नहीं समझेगा वो, ठीक है। यहां पर केवल दुख या पीड़ाओं को समझने की क्षमता, दुख या पीड़ा को समझने और महसूस भी यहां पे करेंगे हम, समझने और महसूस करने की क्षमता।
हमने लास्ट क्लास में जब हम Empathy को पढ़ रहे थे तो Empathy को पढ़ते पढ़ते हमारी समझ में एक बात ये आई थी कि वह हम मन स्थिति को समझ रहे थे और यहाँ हम केवल दुख या पीड़ा को समझेंगे और महसूस करेंगे। वहाँ सुख और दुख दोनों परिस्थितियाँ थी, यहाँ पे केवल एक परिस्थिति है और इस परिस्थिति का नाम हम क्या रखेंगे, दुख या पीड़ा। यानी कि ये सहानुभूति जब भी होगी, Sympathy जब भी होगी, तब इसमें क्या होगा, दुख का अनुभव होगा, कोई पीड़ा होगी, कोई कष्ट होगा सामने वाले को। ठीक है, अब यहीं पर जितने भी लोगों ने वहाँ परिभाषा दी, चाहे कार्ल जुंग की बात आप कर लो, चाहे डेनियल गोलमैन की बात कर लो, चाहे पॉल एकमैन की बात हम कर लें, उन सभी ने ही जो बातें जो कही हैं वही लगभग बातें सहानुभूति पे लागू की हैं, उन्हीं की ही बातें हैं। यहाँ हम विस्तार से अलग-अलग प्रत्येक की डेफिनेशन और इस तरीके से नहीं चलेंगे। अब हम केवल यहाँ पे मैंने आपको बता दिया, वहाँ मनस्थिति थी, वहाँ सुख और दुख दोनों क्षेत्र जो दोनों थे, यहाँ पे केवल दुख या पीड़ा है। यहाँ पे क्या है, केवल दुख और पीड़ा है। अब हम इसका Sympathy का डिफरेंस समझ लेते हैं, किससे किससे हम अंतर समझ लेंगे, Empathy से। तो ये हमारा इधर Sympathy हम लिख देते हैं और दूसरी तरफ हम लिख देते हैं हमारा Empathy को। देखिए, चूँकि हमारा मूल टॉपिक SEE Learning है, हमारा मूल टॉपिक Sympathy, Empathy यानी कि इमोशंस ये सब कुछ नहीं है, इसलिए मैं Sympathy को इतने ज्यादा डिटेल में नहीं बता रहा हूँ। और वैसे भी जब मैंने आपको Sympathy, Empathy इतनी डिटेल में बता दी है तो Sympathy को इतनी ज्यादा डिटेल में पढ़ने की आवश्यकता भी नहीं रह जाती है। तो सहानुभूति फिर भी मैं बहुत ज्यादा डिटेल में बता रहा हूँ, सच बोल रहा हूँ। और Empathy, और Empathy क्या है, समानुभूति। तो दोनों में डिफरेंस हम जानने की कोशिश कर लेते हैं कि दोनों में थोड़ी वक्राकार हो गई है यार, ये क्या डिफरेंस है, अभी भी थोड़ा वक्र तो है पर कोई बात नहीं। तो Empathy में क्या होगा, Empathy में हम क्या करते हैं, जानते हैं, जानना इसमें शामिल है। इसमें प्रमुख रूप से क्या शामिल है, जानना में शामिल है। और इसमें जानने के साथ साथ क्या शामिल है, महसूस करना भी शामिल है। वैसे तो यहाँ पर जानना प्लस महसूस प्लस मदद की क्रिया, मदद का भाव, ये तीनों चीजें हैं। ये क्या है, तीनों चीजें हैं, तीन प्रकार इसके जो हमने देखे वो है। ये जो होगा Sympathy जो होगी वो क्या भी होगी, सुख भी, सुख में भी होगी और दुख में भी होगी।
और ये जो यहाँ पे जो होगा वो केवल कष्ट, पीड़ा या दुख में भी, दुख में ही सहानुभूति होगी। इसके अलावा और किसी भी सुख में सहानुभूति कभी नहीं होगी। सुख में आप Empathy हो सकती है, समानुभूति, समान रूप से आप अनुभूत महसूस कर सकते हो कि वो क्या महसूस कर रहा है, समझ सकते हो वो क्या समझ रहा है, लेकिन जो क्या कहते हैं यहाँ पे केवल कष्ट और पीड़ा में ही रहेगी। यहाँ पे क्या होती है, गहरी समझ होती है कि व्यक्ति गहराई से समझ पा रहा है कि यार ये, ये जो बच्चा है ये इतना उदास है, या क्लास में सबसे अलग-अलग रहता है, या सारे बच्चे खेल रहे हैं, या अकेला बच्चा बैठा है, तो ये कैसा महसूस कर रहा होगा। यहाँ पे वो teacher अच्छे से समझ पा रहा होगा। लेकिन सहानुभूति में क्या होगा कि वो बच्चा केवल केवल अच्छे से समझेगा नहीं, बस वो क्या करेगा, उसके मन में सांत्वना रहेगी। ठीक है, क्या रहेगी, केवल और केवल सांत्वना की भावना रहेगी कि यार बेचारे को खिला लेते तो ठीक था, अब नहीं खिलाया तो अब क्या ही कर सकते हैं, तो वो ज्यादा नहीं होगा। ये बहुत अच्छे से समझ पा रहा है कि उसके अंतर्गत, उसके अंतर कैसी भावनाएं जो है वो फील होंगी। यहाँ पे जो आप देखोगे तो मदद के लिए प्रेरित होगा, ये मैंने पहले भी बता दिया है। तो यहाँ पे क्या होगा, मदद के लिए प्रेरित होगा, और यहाँ पे जो है वो मदद कर भी सकता है और नहीं भी, कर भी सकता है और नहीं भी, आवश्यक नहीं है कि करेगा। और यहाँ पे प्रेरित तो होगा करने के लिए, कोशिश जरूर करेगा, हालांकि भले चाहे नहीं कर पाए, लेकिन एक बार ट्राई जरूर मारेगा, एक बार कोशिश जरूर वो क्या करेगा, करेगा। यहाँ पे सटीक रूप से गहरी समझ मैंने बताई थी, सांत्वना मैंने बताई थी, और यहाँ पे व्यक्ति का दृष्टिकोण भी समझ पाएगा। वही एक समझना ही है, वही बार-बार एक ही बात बता रहा हूं मैं, मुझे भी कई बार ऐसा लग जाता है जैसे मैं समझ पा रहा हूं, और भावना को भी जो है वो गहराई से समझेगा, वही जानना, महसूस करना। ठीक है, यहाँ पे व्यक्ति दूरी बनाए रखता है। तो ये कुछ अंतर है जो कि Sympathy और Empathy में है। और ज्यादा यदि विशेष किसी एग्जाम्पल की मदद से समझो आप, जैसे कि किसी व्यक्ति में भावित्री प्रतिभा काफी अच्छी है, तो वो बहुत अच्छे से समझ पाएगा कि जैसे किसी बच्चे को देखा और कोई बच्चा क्लास में अकेला अकेला रहता है, सबसे अलग रहता है, कमजोर भी है वो पढ़ाई में, सबसे अच्छे से बात भी नहीं कर पाता है, तो कई सारे teacher होंगे जो बहुत अच्छे से समझ पाएंगे इसको कैसा महसूस हो रहा है, और उसके लिए काम भी करेंगे कि अरे यार निर्मल यार खड़ा हो ना, निर्मल बता ना तेरे को क्या प्रॉब्लम है, निर्मल यार ऐसा है, निर्मल यार वैसा है, वो उसको छेड़ते रहेंगे ताकि वो थोड़ा एक्टिव हो। और जिसके मन में सहानुभूति है वो क्या करेगा, केवल और केवल Sympathy है वो क्या करेगा, कि उसको उसमें मन दया यार, बेचारा यार परेशान है यार, क्या कर सकता, बस वो इतना ही करेगा, हाँ यार उसकी परेशानी तो है। दूसरा व्यक्ति क्या करेगा, उसकी परेशानी को तो समझेगा ही, उसको दूर करने की भी कोशिश करेगा। तो ये दोनों में एक अंतर है। और भी आपको और भी कई सारे एग्जाम्पल हैं जहां आप समझ सकते हो। जैसे कि तीन दोस्त हैं और एक उन तीन दोस्तों में से एक के दादाजी, नाना जी, नानी, जो भी किसी की भी आप चाहो, उसकी मृत्यु हो गई है। तो ये दोनों बाकी के, जैसे मान लो कि तीन दोस्त हैं ए बी सी, तो मान लो ए के, ए के घर में कुछ भी डेथ हुई है और बी और सी दोनों उसके घर गए हैं, ठीक है। जैसे मान लो उसके नाना जी की शांत हुए। अब एक तो यह है कि ये महसूस कर पा रहा है कि यार घर में जब कोई परिवार जाता है, किसी घर से कोई बुजुर्ग जाता है तो कैसा फील होता है, तो ये बहुत अच्छे से समझ पा रहा है। तो जब ये बहुत अच्छे से समझ पा रहा है तो इसको हो रही है Empathy. और चूंकि ये केवल और केवल क्या है कि यार हाँ यार दोस्त है यार, बहुत बुरा लगता है यार दोस्त के लिए यार तेरे दादाजी मर गए, तो ये केवल ऊपर ऊपर से ही ऐसे ही शो कर रहा है। इसको दुख तो हो रहा है कि यार ठीक है यार दादाजी शांत हो गए, लेकिन यार डेथ हो गई है, पर ये उतनी गहराई से नहीं समझ पा रहा है। तो यहाँ पे केवल क्या रहेगी, Sympathy रहेगी। तो ये विशेष तौर पे क्या है, अंतर बना रहता है। सेम ऐसे ही है कि जब कोई खुशी का माहौल होगा, जैसे मान लो ए को एक ही शादी और बी सी बी और सी गए हैं, तो बी तो क्या है कि फुल खून महसूस भी कर रहा है, सी यहाँ पे सहानुभूति हो ही नहीं सकती क्योंकि ये खुशी की बात है कि शादी में सहानुभूति होती है आपको, शादीशुदा आदमियों को सहानुभूति की भावना पैदा हो जाती है जब कोई व्यक्ति शादी करने जा रहा होता है। कुंवारों को नहीं होती है, कुंवारों को होती है Empathy उस, उस सिचुएशन में, क्योंकि कुंवारों को पता नहीं ना। चलिए अब हम इन दोनों का अंतर मैं आपको समझाने की और कोशिश कर लेता हूं एक बार और, यदि आप वैसे तो समझ ही जाएंगे वैसा क्या है। ये सारे के आ, सारे वीडियो में कंटिन्यूअस ही बना रहा हूं तो ठीक है, अब क्या ही कर सकते हैं। देखिए चार सिचुएशंस होती हैं, चार स्थिति बन सकती हैं। जब हमको मान लो एक्स और वाई में रिलेशन बताना है, एक्स और वाई में क्या बताना है हमको, रिलेशन, कि दोनों में क्या संबंध है। तो दो सिचुएशन में क्या संबंध हो सकता है, तो मान लो ऐसी सिचुएशन में टोटल कितनी सिचुएशन बन सकती है, चार सिचुएशन बनेंगी। एक सिचुएशन में क्या है, एक्स है वाई नहीं है। एक सिचुएशन में एक्स नहीं है वाई है। एक और सिचुएशन बनेगी कि एक्स है और वाई भी है, और एक और सिचुएशन की एक्स नहीं है वाई भी नहीं है।
ठीक है, समझ में आया आपकी बात कि एक सिचुएशन ऐसी बनती है जैसे कि Sympathy और Empathy को ही ले लेते हैं, तो सहा और समा से हम शॉर्ट में लिखते हैं, तो सहा और समा, सहा समा, सहा सहा। तो एक सिचुएशन ऐसी बनेगी हमारी, उस स्थिति में किसी भी व्यक्ति को सहानुभूति तो हो रही है लेकिन समानुभूति नहीं हो रही। एक सिचुएशन ऐसी भी हो सकती है कि जहां सहानुभूति तो नहीं हो रही है, मतलब सहानुभूति समानुभूति का छोटा ही हिस्सा है तो समानुभूति होगी, पर हम स्थिति अलग करने के लिए, और ये दोनों ही नहीं हो रही हैं और ये दोनों ही हो रही हैं। वैसे इसमें और इसमें तात्विक अंतर कुछ है नहीं। इस सिचुएशन में और इस, इस सिचुएशन में यदि हम ऊपरी स्तर से देखें तो अंतर नहीं है, गहराई के स्तर पर देखेंगे तो अंतर समझ में आ जाता है। कौन कौन सी ऐसी सिचुएशंस हो सकती हैं? यदि मैं बेन आरेख से इनका रिलेशन स्थापित करूं तो आप ऐसे भी कर सकते हो। यहां पर Sympathy, Empathy और Sympathy दोनों हैं, यहां पर केवल Empathy है, यहां पर केवल Sympathy है। वैसे मूल रूप से जो, अ, बहुत संक्षेप में जो बताया जाता है, ठीक है, और थोड़ा आसान भाषा में समझने के लिए ऐसा रिलेशन बनाया जाता है आसान भाषा के लिए, लेकिन यदि आप गहराई में जाओगे तो ओरिजिनलिटी में ये रिलेशन बनता है, ये नहीं बनता है। और ये बात मैं नहीं कह रहा, ऐसे अपनी मर्जी से तुक्के से नहीं कह रहा हूँ। डोनियल गेल, डेनियल गोलमैन हो गया, कार्ल जुंग हो गया, है ना, पॉल एकमैन हो गया, ये सब काफी सारे लोग जो विचार दे के गए हैं SEE Learning में आपकी में जो विचार दिए गए हैं, जो रिसर्च है, वो मैं आपको बता रहा हूँ। अपनी मर्जी से मैं एक भी शब्द नहीं बता रहा, मैं सब कुछ नकल कर रहा हूँ, साफ बात। मैं अपनी मर्जी से कुछ नया क्रिएट नहीं कर रहा। जो लोग जो किया हुआ है ये बस उसी को ही मैं दोहरा रहा हूँ, बस समझाने की आसान भाषा में बता रहा हूँ, बस एक दूसरी भाषा में बता रहा हूँ, एक दूसरे तरीके से बता रहा हूँ, और कुछ नया मैं कुछ नहीं कर रहा। तो ये चार सिचुएशन हो गई। अब मान लो कोई एक ऐसी सिचुएशन है जहां केवल और केवल क्या है, Empathy है, केवल और केवल समानुभूति है, सहानुभूति नहीं है, तो ऐसी सिचुएशन क्या होगा? ऐसी सिचुएशन को हम क्या कह देते हैं, जैसे कि कोई डॉक्टर है, तो डॉक्टर अक्सर करके डॉक्टरों के मन में क्या आता है, सहानुभूति ना करके समानुभूति की भावना होती है, तभी तो वो मदद के लिए काम कर पाता है। तो डॉक्टर के मन में अक्सर करके जो मरीज के लिए जो आती है उसको हम क्या कहते हैं, समानुभूति कहते हैं, यानी कि Empathy हम उसको कह देते हैं।
ठीक है, ये ये वाली सिचुएशन है, ये सॉरी है ना, ये वाली सिचुएशन है। दूसरी सिचुएशन की सहानुभूति तो है, समानुभूति नहीं है, क्योंकि डॉक्टर तो समझ पाता है ना क्या परेशानी है, इसमें कैसा दर्द हो रहा होगा, किस तरीके की महसूस हो रहा होगा, तो डॉक्टर बहुत अच्छे से समझ पाता है। और यहाँ पे जो है, यहाँ पे ऐसा हो सकता है जैसे किसी हस्बैंड को, पति को, जैसे किसी की पत्नी है उसको लेबर पेन हो रहा है, यानी कि डिलीवरी होने वाली है और पति वार्ड के बाहर ही खड़ा है और पत्नी को लेबर पेन हो रहा है, तो पत्नी वो दर्द में है, तो पति को यहाँ पे सहानुभूति तो होगी लेकिन समानुभूति नहीं हो सकती, क्योंकि पति कभी महसूस नहीं कर सकता कि लेबर पेन क्या होता है, किसी सिचुएशन में वो महसूस ही नहीं कर सकता। इस तो इस सिचुएशन में क्या होगा, केवल और केवल सहानुभूति होगी, केवल और केवल क्या होगी, सहानुभूति ही होगी, समानुभूति हो ही नहीं सकती। और देखिए जैसे कि जो लड़कियां जो होती हैं किशोर अवस्था में होती है तो उनका मेंस्ट्रुएशन साइकिल शुरू हो जाता है, तो उसमें बहुत पीड़ा होती है, दर्द होती है। एक जेंट्स कभी नहीं समझ सकता, जो जेंट्स टीचर जो रहेगा उस सिचुएशन में उसके मन में समानुभूति आ ही नहीं सकती, उसके मन में केवल सहानुभूति आएगी, क्योंकि वो उस दर्द को कभी भी महसूस ही नहीं कर सकता। कोई बड़ा अधिकारी है, जैसे मान लो कि एसपी साहब हैं, किसी लड़की का रेप हो गया, तो वो उनके मन में क्या मन में आएगी, सहानुभूति, समानुभूति ना होकर के केवल सहानुभूति की भावना उनके मन में आएगी उस सिचुएशन में, क्योंकि दर्द की सिचुएशन है और वो उस दर्द को समझ भी नहीं सकते, गहराई से क्या नहीं कर सकते, समझ भी नहीं सकते हैं। इतना समझ में आ रहा है आपके कि नहीं आ रहा है, ये बता दो आप तो। ठीक, आगे बढ़े। अब तीसरी सिचुएशन की तरफ बढ़ते हैं, और हमारी जो तीसरी सिचुएशन है वो क्या है कि ना तो सहानुभूति है ना ही समानुभूति है। तो ऐसी कोई भी सिचुएशन देख लो, जैसे कि आपको जैसे दुनिया में बहुत सारे लोग होंगे जिनसे आपको कोई लेना देना ही नहीं होगा, तो वो वाली सिचुएशन इसमें मान लो। और एक ऐसी सिचुएशन जहां सहानुभूति भी और समानुभूति भी है, तो जैसे कोई महिला ये समझ सकती है कि रेप का दर्द क्या है, दूसरी महिला का रेप हुआ है तो एक दूसरी व्यक्ति जो महिला जो रहेगी, हालांकि उसका कभी रेप नहीं हुआ है, पर वो बहुत गहराई से ये बात समझ पाएगी, तो उसके मन में सहानुभूति भी पैदा होगी और समानुभूति भी पैदा होगी। और भी इस तरीके के जो है कई सारे अनगिनत टाइप के जो उदाहरण हैं, एग्जाम्पल्स जो हैं वो समझ के लिए बनाए, एक सेकंड ना, बनाए जा सकते हैं।
माफ़ी चाहूँगा बीच में डिस्टर्बेंस के लिए। तो ये मैंने बता दिया आपको। देखिए, जब भी क्या होगा कि समानुभूति होती है, सहानुभूति होती है, समानुभूति नहीं होती। उसमें केवल व्यक्ति क्या कहेगा, अरे यार मैं समझ सकता हूँ, मुझे बहुत बुरा लग रहा है तेरे लिए, पर वास्तव में वो समझ नहीं रहा है। यार बहुत बुरा लग रहा है मुझे तेरे लिए, पर वो समझ नहीं रहा है। तो ये चारों के चारों सिचुएशंस हैं जो मैंने आपको बताई है। इनके और भी कई सारे एग्जाम्पल, जब आपके कॉन्सेप्ट समझ में आ जाता है तो आप अपने उदाहरण अपने खुद से बना सकते हैं। खूब सारे उदाहरण इसमें बनाए जा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि केवल एक ही उदाहरण है और उस एक ही उदाहरण से को हम लेकर के चलते हैं, काफ़ी सारे बनाए जा सकते हैं। तो Empathy और Sympathy का जो अंतर है आपके जो है वो समझ में आया होगा। और ये हम आगे चलते हैं इसके साथ में। तो आगे हम चलेंगे तो आगे और तो क्या है इसमें अब Empathy और Sympathy में बस इतना हो गया, और तो कोई ज़्यादा कोई गहरी बात है नहीं। और नेक्स्ट वीडियो में हम जो पढ़ लेंगे इसके बारे में वो है Compassion. नेक्स्ट वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, Compassion हम पढ़ लेंगे। और जब हम Compassion पढ़ेंगे तो गहराई से देखेंगे कि करुणा क्या होती है। और ठीक है, इतना इतनी गहराई से पढ़ना और काफ़ी कुछ मैंने मेरे हिसाब से तो मेरे हिसाब से मैंने काफ़ी कुछ बता दिया है और बहुत ज़्यादा इसमें बताने की आवश्यकता है नहीं। आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो कुछ भी पूछना हो आपको, या और एग्जांपल पूछने तो मैं और एग्जांपल भी बता सकता हूँ, ऐसा कोई इशू नहीं है। और कुछ पूछना हो और किसी चीज़ में अंतर जाना हो, अगर आपकी स्पेशली ये है कि भाई नहीं हमको तो Sympathy में भी चार पांच लोगों की परिभाषाएं चाहिए, चार पांच लोगों की पुस्तकों के नाम चाहिए, तो वैसे तो लोग तो वही हैं, उन्हीं की परिभाषाएं हैं, उन्हीं की बुक्स हैं, ज़्यादा कोई इशू नहीं है। और कुछ अंतर आपको चाहिए तो बता देना, कोशिश हम कर लेंगे। चलिए फिर हम नेक्स्ट वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो हमारी क्या रहेगी, करुणा की रहेगी। तो ये वीडियो में यहीं फिनिश करता हूँ, नेक्स्ट वीडियो शुरू करते हैं।